Hello बच्चों, let's read the question. Discuss why the colonial government in India brought in the following laws. In each case, explain how the law changed the lives of the pastoralists. Wasteland rules, forest laws, Criminal Tribes Act, Grazing Tax. Okay, तो अब क्या क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि जब कॉलोनियल गवर्नमेंट आई तो उसने कुछ laws इंट्रोड्यूस करे, ठीक है, और वो जो laws थे उसने जो pastoralists थे, you know, जिनके पास, अ, जानवर थे, जो, अ, बेसिकली कैटल्स को रेयर करते थे, उनकी लाइफ कैसे चेंज हुई। तो सबसे पहले जो हम चलते हैं that is the waste land rules. अभी बेसिकली ये Wasteland रूल है क्या, सबसे पहले हम ये समझते हैं, ठीक है। तो according to the British government, ठीक है, according to the colonial government, जो भी uncultivated land है, मतलब जिस पे भी हम एग्रीकल्चर नहीं कर रहे हैं, वो सब Wasteland है। अब वो चाहे पेस्चरी लैंड क्यों ना हो, उस पे फॉरेस्ट ही क्यों ना हो, बट बिकॉज उस पे कल्टीवेशन नहीं हो रहा है, उससे कोई प्रॉफिट नहीं आ रहा है, इसलिए उसको ऑफिशियली उन लोग ने एक Wasteland डिक्लेयर कर दिया। क्यों? क्योंकि ये बहुत अनप्रोडक्टिव है, इनसे इनको कुछ इनकम नहीं आ रही है। इवन ग्रेजिंग लैंड्स जो थे, अब ग्रेजिंग लैंड्स pastoralists के लिए बहुत इंपॉर्टेंट थे क्योंकि वो अपने कैटल्स को वहीं ले जाते थे। अब ये जो ग्रेजिंग लैंड थे वो भी उनके अनुसार Wasteland थे। क्यों? क्योंकि ना ये इनको एक रेवेन्यू दे रहे थे, कोई प्रॉफिट दे रहे थे, ना इसमें से कोई एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस हो रहा था। Now what was the effect of it? You know, अब गवर्नमेंट क्या चाह रही थी कि जितना भी ग्रेजिंग लैंड है वो सबको वो कल्टीवेशन के अंडर ले आए। अब ये Wasteland रूल्स इन लोग ने लागू तो कर दिए, बट इसका इफेक्ट क्या था? इससे क्या हुआ कि वो uncultivated लैंड था वो सारा गवर्नमेंट ने अपने कब्जे में ले लिया और उन्हीं लोगों को वो दिया जो लोग वहां सेटल होने के लिए रेडी थे और वो लैंड को और फ्रूटफुल बनाने के लिए, यूटिलिटी वाइज बढ़ाने के लिए रेडी थे। ठीक है, इसका मतलब क्या था कि वो लैंड पे वो लोग कल्टीवेशन करवाना चाह रहे हैं और अब पेस्टर्स वहां से खत्म हो जाएंगे, जिसके वजह से क्या हुआ, pastoralists की लाइफ में प्रॉब्लम आने लगी। They started facing hardships because now they don't know where to take their cattles to feed. Very problematic situation, right? अब देखते हैं नेक्स्ट एक्ट पे। नेक्स्ट एक्ट था हमारा Forest Act. ठीक है, अब क्या करा ब्रिटिश ने, क्या बोला कि ये जो पूरा फॉरेस्ट है इसको हम दो तरीके में डिवाइड कर देते हैं। एक है रिजर्व्ड फॉरेस्ट। ओके, अब रिजर्व फॉरेस्ट वो फॉरेस्ट है कि जिसमें घुसने के लिए भी आपको एक एंट्री फी देनी पड़ेगी, और दूसरा है प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट जिसमें आप घुस ही नहीं सकते बिकॉज वो कमर्शियली बहुत इंपॉर्टेंट है।
ठीक है, इसका मतलब दोनों ही फॉरेस्ट में आप अब घुस नहीं सकते। अब इसका इफेक्ट क्या हुआ pastoralists पे? अब pastoralists वो एरिया में जा ही नहीं सकते थे। They could no longer stay in that area, वो लोग तो रहते भी वहीं थे। यस, और अगर उनको वो उस फॉरेस्ट में घुसना, मतलब सोचो एक टाइम पे जो उनका घर था वही घर में घुसने के लिए उनको एक परमिट लेनी पड़ेगी, मतलब आपको एक पास बनवाना पड़ेगा तभी आप वो जंगल में घुस सकते हो। और वो जो पास था वो भी कुछ पीरियड के लिए था, मतलब कुछ घंटों के लिए। अगर आपने वो एक्सटेंड करा तो आपको फाइन भरना पड़ेगा। मतलब सोचो ना कि एक टाइम पे जो उनका घर था जहाँ वो फ्रीली मूव कर रहे थे, अब वो एक बंद प्लेस हो गई थी जिसके लिए उनको एक पास लेना पड़ता था पैसे देकर। यस, मतलब उनकी जो ट्रेडिशनल राइट्स थी कि वो फ्रीली जंगल में मूव कर सकते हैं, वो तो पूरी ले ली गई थी, और उनका जो मूवमेंट था वो भी बहुत ज़्यादा रेस्ट्रिक्ट हो गया था। ठीक है, अब क्या हुआ, इसके साथ साथ जो हमारे Forest Act था, इसके साथ साथ उन लोग ने ये भी बोला कि आप अपने जितने भी कैटल्स को ला रहे हो ना, वो भी आप ला नहीं सकते, उसके लिए भी आपको एक तरीके का पास लेना पड़ेगा। अब नेक्स्ट क्या था, नेक्स्ट जो उन लोग ने लॉ लेकर आए वो था क्रिमिनल Tribes Act 1871। मतलब ये सबसे डेंजरस था। क्यों? क्योंकि उन्होंने कुछ कम्युनिटीज ऑफ क्राफ्ट्समैन जो थे, ट्रेडर्स जो थे, pastoralists जो थे, उनको क्रिमिनल्स घोषित कर दिया। बोले ये तो बर्थ और नेचर दोनों से ही क्रिमिनल हैं। और क्यों क्रिमिनल है? क्योंकि ये जंगल में फ्रीली घूम रहे हैं इसीलिए। I mean what a joke it was. But अपन ये पहले देखते हैं कि इसका इफेक्ट क्या था। ये क्रिमिनल ट्राइब एक्ट आने के वजह से pastoralists के लाइफ पे क्या हो गया था। अब ये जो नोमैडिक कम्युनिटीज थी उनको क्या बोल दिया गया कि अब आप शिफ्टिंग कल्टीवेशन नहीं कर सकते, अब आप अपने pastoralists को एक जगह से दूसरी, मतलब आपके जो, अ, एनिमल्स हैं उनको आप एक जगह से दूसरी जगह लेकर भी नहीं घूम सकते, आपको एक नोटिफाइड विलेज में ही रहना होगा, आपको यही विलेज में रहना पड़ेगा, आप ये विलेज छोड़ के भी नहीं जा सकते, आप परमिशन के बिना यहाँ से निकल ही नहीं सकते हो। इतना ज़्यादा कि उनको इतना क्रिमिनलाइज कर दिया था कि पुलिस रखी थी उन पर नज़र रखने के लिए, और वो एक जगह से दूसरी जगह फ्रीली मूव ही नहीं कर सकते थे, मतलब बंधन बाँध दिया था उनको, जंजीरों में बाँध दिया था ब्रिटिश गवर्नमेंट। ठीक है, उसके बाद जो गवर्नमेंट लेकर आई वो था Grazing Tax. इमेजिन आप घर में बैठ के खाना खा रहे हो या आप यू नो, और आपको एक तरीके का टैक्स देना पड़े खाना खाने के लिए, बस वही था Grazing Tax. ये गवर्नमेंट ने मिड नाइनटीन सेंचुरी में, अ, इंट्रोड्यूस किया था। इसमें क्या था कि pastoralists को तो पहले तो खुद तो पास लेना ही है जंगल में जाने के लिए, बट हर जानवर जिसको वो जंगल में ले जा रहे हैं, ठीक है, फॉर ग्रेजिंग पर्पसेस, उसके लिए उनको टैक्स देना पड़ेगा।
और ब्रिटिश क्या था, ब्रिटिश को पता है कि pastoralists को तो जंगल में जाना ही पड़ेगा जानवरों को लेकर, क्योंकि जानवरों को तो भूखा नहीं मार सकते ना वो लोग। तो लोग टैक्स बढ़ाते गए और उसके साथ साथ जो एफिशिएंसी थी टैक्स कलेक्शन की वो भी बढ़ाते गए। मतलब एकदम पर्टिकुलरली जंगल में घुसना है, यस काउंट करते थे, ठीक है चलिए इतना पैसा दीजिए फिर आप ये एनिमल्स को अंदर लेकर जाइए। मतलब इसका इफेक्ट इतना ज़्यादा था कि pastoralists को पास शो करना पड़ता था और टैक्स पे करना था पेस्चर में घुसने के पहले। आप सोचो को कितना इकोनॉमिक हार्डशिप आ गई थी कि उनके जानवर उनको इतना रिटर्न तो नहीं दे रहे थे, अब उनको खाना खिलाने के लिए वो पैसा कहाँ से लाए। Such a difficult thing. Agreeing और disagreeing? Agreeing, right? तो अब जब हम देखते हैं यू नो ये लॉस, आप समझ सकते हो वो कितना ज़्यादा हर्टिंग था, कितना डिफिकल्ट लाइफ बन गई थी pastoralists की because of these rules, because of this laws. I hope you have understood the question as well as the answer.